पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि डूयान ने युकीन और टैन्यू की साधी को रोग दिया था अब युकीन टैन्यू को बचाने के लिए डूयान को सुसाइट करने की धमकी देती है जिसके बाए डुयान टैन्यू को जिन्दा छोड़ने के बदले में युकीन को उसके साथ चलने का प्रोमिस मांगता है अब युकीन के पास टैन्यू को बचाने का कोई रास्ता नहीं होता क्योंकि अगर युकीन डुयान के साथ जाने से मना कर देगी तब डुयान टैन्यू की पूरी फैमली को भी मार देगा इसलिए अब युकीन को डुयान की बात माननी पड़ती है इसके बाद डुयान टैन्यू को सोल एंड इमोसन फरगेट फुल पिल दे देता है और उसे छोड़ देता है यानि की जब टैन्यू होस में आएगा तब उसे युकीन के बारे में कुछ भी याद नहीं होगा या जानकर युकीन बहुत दुखी हो जाती है लेकिन अब वह कुछ भी नहीं कर पाती और बेहोस हो जाती है इसके बाद डुयान सभी को वार्निंग देता है कि अगर आज के बाद किसी ने भी युकीन का जिक्र किया तब वह पूरे वैन्यू सिटी को बरबाद कर देगा या सुनते ही सब डर जाते हैं और उसकी बात मान जाते हैं जिसके बाद डुयान युकीन को अपने साथ लेकर वहां से चला जाता है अब टैन्यू भी बे होस्ट पड़ा होता है और होस्ट में आने के बाद उसे युकीन के बारे में कुछ भी याद नहीं होता जब वह अपने पैरेंट्स को दुखी देखता है तब कहता है कि आपको घबराने की कोई जरुरत नहीं है एक महीने बाद मैं ली यू और सीतू फैमली दोनों को देख लूँगा इसके बाद टैन्यू मेडिटेशन करने के लिए पवेलियन में आ जाता है वहां टैन्यू को युकीन का पवेलियन खाली नजर आता है लेकिन उसे इस बारे में भी कुछ याद नहीं होता इसके बाद टैन्यू मेडिटेशन करने लगता है जिसके बाद उसकी सोल होंग मिंग से कनेक्ट हो जाती है और होंग मिंग और अकमपैक्शन मेथट से उसकी कल्टिवेशन स्पीड नॉर्मल इनसान से ज्यादा हो जाती है इस तरह टैन्यू में अब फायर और आइस की पाउर भी आ जाती है और कुछ समय में टैन्यू इस्प्रीट फिटर लिल्म के छटवी लेवल पर आ जाता है अब ऐसे ही एक महीने बीच जाते हैं और बोई त्यानलून के साथ इन पर अटैक करने आ जाता है लेकिन टैन्यू के फादर उन दोनों के सामने नहीं टिक पाते फिर टैन्यू के फादर बोई से अपने सभी सर्वेंट को छोड़ देने के लिए कहते हैं क्योंकि यह उनका आपसी फैमिली मेटर है लेकिन बोई कुछ नहीं सुनता और उनका मजाक उड़ाने लगता है तब टैन्यू के फादर फिर से बोई का सामना करने जाते हैं लेकिन तब ही टैन्यू वहां आ जाता है यहां टैन्यू के पैरंस को लगता है कि टैन्यू उनके सामने कुछ नहीं है इसलिए वह उसे यहां से जाने के लिए कहते हैं ताकि उसकी जान बची रहे फिर 10 यू अपने पैरेंट्स के पास आता है वह कहता है कि आप मुझे पर यकीन कीजिए मेरे होते हुए 10 फैमली को कुछ नहीं होगा इसके बाद 10 यू बोई और त्यान लून के सामने आता है और कहता है कि आज यहां से कोई भी जिन्दा नहीं जाएगा यह सुनकर त्यान लून गुस्से में उस पर अटैक करने वाला होता है लेकिन फिर जीया नाम उसे रोक लेता है उसे लगता है कि वह खुद 7 वी लेबल पर है इसलिए 6 वी लेबल वाले 10 यू को आसानी से हरा देगा लेकिन फिर जब 10 यू से उसका सामना होता है तो जीया नाम उसके सामने नहीं टिक पाता और उसकी पावर से हैरान हो जाता है इसके बार 10 यू जीया नाम की गरदन पकड़ कर ऊपर उठा देता है और यह देख त्यान लून 10 यू से जीया नाम को छुड़ने के लिए रिक्वेस्ट करने लगता है तब 10 यू त्यान लून को अपने सामने गुटने टेकने के लिए कहता है फिर त्यान लून 10 यू की बात मान जाता है अब जीया नाम की हालत देख रियाना भी दुखी हो जाती है लेकिन तब ही 10 यू को उसकी बेज़ती याद आ जाती है जिसके बाद वह उसके सामने ही जीया नाम को बहुत मारता है अब जियानाम की ऐसी हालत देख त्यानलून गुसा हो जाता है और टैन्यू की फैमली को मारने की धमकी देने लगता है तब टैन्यू त्यानलून को सामने से चैलेंज करता है और उसी समय जियानाम को मार डालता है फिर यह देख त्यानलून गुसे से तिल मिला जाता है और पर अटैक करता है लेकिन बदले में टैन्यू भी उसका करारा जबाब देता है इसके बाद तियान लून तल्वार से उस पर अटैक करने जाता है लेकिन फरी टैन्यू होंगमेंग की गौड आई वाली पावर से खुद को प्रोटेक कर लेता है और तभी टैन्यू के फादर त्यानल उनको मार डालते हैं। इसके बाद tan you boy का सामना करने जाता है लेकिन बोई उसे बौरी तरह जखमी कर देता है जिससे tan you की मदध खवरा जाती हैं। इसके बाद बोई tan you के फादर से हार मान जाने के लिए कहता है। लेकिन तभी टैन्यू फिर से खड़ा हो जाता है और उसकी बॉडी हील हो जाती है। फिर वह बोई से कहता है कि मेरे होते हुए मेरी फैमली को कुछ नहीं होगा। इसके बाए टैन्यू सोल बर्निंग टैकनिक का इस्तेमाल करता है और अपनी बिजली जैसी रपतार से बोई पर अटैक करने लगता है। फिर बोई उसका सामना नहीं कर पाता और अपनी डॉर्टर रुयाना के साथ वहां से भागने लगता है। लेकिन फिर टैन्यू रुयाना को अपनी तलवार से मार देता है। वहीं बोई भी ज्यादा समय तक नहीं भाग पाता और टैन्यू उसे पकड़ कर बहुत मारता है। जिसे देख सिटी के लोग हैरान हो जाते हैं। इसके बाए टैन्यू के फादर बोई को जान से मारने के लिए कहते हैं। जिस पर बोई कहता है कि अब मेरा बेटा हुआंगफू सेक्ट का मेंबर बन चुका है। इसलिए वापस आने पर वह तुमारी पूरी फैमली को खत्म कर देगा। बोई अपनी जान बचाने के लिए उनके सामने गिरगिराने लगता है। फिर टैन्यू की मदर उसे छोड़ देने के लिए बोलती हैं। क्योंकि वह बोई के बेटे से थोड़ी गवरा गई थी। लेकिन टैन्यू को इस बाद से कोई फर्क नहीं परता और वह उसे वही मार देता है। या नजारा देख सभी लोग बात करते हैं कि वोई का बेटा वापस आने के बाद इनको नहीं छोड़ेगा। इस दोरान टैन्यू थोड़ा सा जक्मी हो गया था। इसलिए टैन्यू की मदर उसे हील करने के लिए बाई को बुलाने वाली होती हैं। लेकिन टैन्यू बताता है कि मैं खुद को हील कर सकता हूँ। अब टैन्यू को भी रियलाइज हो जाता है कि बोई का बेटा रुलोंग वापस आकर अपना बदला जरूर लेगा। इसलिए टैन्यू भी हुआंगफू सेक्ट का मेंबर बनने का डिसाइड करता है क्योंकि अभी कुछ समय बाद यूजिंग सिटी में इसकी रिक्रूटमेंट होने वाली है। यह सुनकर टैन्यू की मदर घबरा जाती है क्योंकि उसकी सेलेक्शन प्रोसेस के दोरान ही काफी लोगों की जान चली जाती है। तब टैन्यू अपनी मदर को समझाता है और फाइनली उनको मना लेता है। इसके बार टैन्यू अपने फादर की राय मांगता है तब उसके फादर बताता है कि हुवांगफू सेक्ट हर सिटी में से केवल एक जीनियस को सेलेक्ट करता है और वहाँ पर हारने वाले को अपनी जान भी गवानी परती है। इसलिए टैन्यू के फादर इस बारे में उसे फिर से सोचने के लिए कहते हैं लेकिन टैन्यू बहुत पहले ही डिसाइड कर चुका होता है। तब उसके पैरेंट्स उसे बलड इस्परीट लॉयन देते हैं जो इसे वहां तक ले जाएगा। इसके अलावाए टैन्यू की मदर उसे 10,000 इस्परीट कोईंस देती हैं जिसे वह सेक्ट के अंदर यूज कर सकता है। फिर लास्ट में टैन्यू के फादर उसे अपनी तलवार दे देते हैं। इसके बाद टैन्यू अपने पैरेंट्स का आसिरवाद लेता है और बलड इस्परीट लाएन पर अपनी जर्नी के लिए निकल जाता है। इस दोरान टैन्यू अपनी इस्परीट की एक और लेबल को बढ़ा लेता है और सातवे लेबल पर आ जाता है जिसके मदद से वह नौवी लेबल तक के दुस्मनों को भी हरा सकता है। अब फाइनली कुछ दिनों के बाद टैन्यू उस जगह पर आ जाता है जहां पर हुआंगफू सेक्ट के लिए कंपरटीशन होने वाला है। और इसमें जो लाज तक बना रहेगा वह हुआंगफू का मेंबर बनने के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। इसके अलावा मेंगई सभी को वर्निंग भी देती है कि हुआँगफू का मेंबर बनने के लिए एक भारी कीमत चुकाना पड़ता है। इसलिए अगर कोई चाहे तो पीछे हड सकता है। लेकिन वहाँ आए हुए सभी स्टुडेंट्स कमपटिशन के लिए रेडी हो जाते हैं। इसके बाद मेंगई इनके सामने आइस फायर स्परीट टाइगर को उतार देती है। और वर्निंग देती है कि इस दोरान कोई भी वेपन यूज नहीं करना है। इसके बाद कमपटिशन सुरू होता है और आइस फायर स्परीट टाइगर सभी के ऊपर आइस फायर का प्रेसर बरसाने लगता है। अब यहां मवजूद लोग इस सिटी के दो यंग मास्टर के बारे में बात करने लगते हैं जो इस फ्रीट फिटर लिल्म के नौवी लेबल पर हैं। तभी इनका देहान टैन यू पर जाता है लेकिन इनको नहीं लगता कि वह इसे क्वालिफाई कर पाएगा। अब कुछ समय के बाद बहुत सारे कैंडिडेट्स हार मान जाते हैं। इसके बाद टैगर आइस फायर की पावर और बढ़ा देता है जिसमें अब केवल चार कैंडिडेट्स बचे होते हैं। फिर सिटी के दोनों यंग मास्टर अपनी स्प्रिचुल पावर से इसका सामना करने लगते हैं। वहीं टैन्यू को इस बाद से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसके अंदर खुद होंग मेंग की आइस फायर स्प्रिट है जो किसी भी आइस फायर स्प्रिट का मुकाबला कर सकती है। अब मेंगई भी हरान हो जाती है क्योंकि इतने प्रेसर में सातवी लेवल वाले स्प्रिट फिटल इल्म का टिक पाना नामूमकिन है। तो इसका अगला पार्ट भी बहुत ही जल्द अपलोड होगा तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को आल पर सैट कर लेना।